हेलो दोस्तों वेल्कम बेक टो आवर यूटूब चैनल तो आज हम आपके लिए एक नया प्रोड़क्ट लेके आए हैं जिसकी हम अन्बोक्सिंग करेंगे और फिर रिव्यू करेंगे कि प्रोड़क्ट कैसा है कैसा नहीं आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो बेसिकली हमारा प्रोड़क्ट है फिलिप्स का टोस्टर जो की ब्रेड टोस्ट करने में सैंविच बनाने में यूज होता है वो यह जो है यह टू इन वन टोस्टर है वो टू इन वन टो हुए इसकी और इसका प्राइज भी दिया हुआ यह देख सकते हो आप लोग प्राइज और यहां पर वॉल्टेज वागया देखी हुए इसकी छेसो वॉट और ओईजन है इसके उपर देख लेते हैं कुछ की फीचर दी हुए इसके देख सकते हो आप लोग तो बैसिकली यह इसका बोक्स है तो चलिए अब हम इसकी अन्बोक्सिंग करते हैं इसको ओपन करते हैं पहले दो और यह हमने ओपन कर लिया है इसको उपर से खौलते हैं तो यह देख सकते हो आप लोग तो पेपर हैं इसमें और यह हमारा प्रोड़क्ट है इसको निकाल लेते हैं तो यह हमारा बेसिकली टोस्टर है फिलिप्स का और बाकी चीज़ क्या इसमें कुछ नहीं और यह कुछ ग्रिल दी हुई है इसकी जो कि सेन्विच बनाने में काम आईगी सारी चीज़े बताता हूं मैं आपको ट्वीन वन कैसे यह किस चीज़ का क्या यूज होगा इसका बोक्स खाली हो चुका है आप लोग देख सकते हो इसको बंद कर देते हैं तो यह हमारा टोस्टर है और यह इसकी अंदर कुछ ग्रिल हो गया देखी निकाल लेते हैं तो यह ग्रिल दी हुई है दो ग्रिल है जो कि हमें सेन्विच बनाने की काम आईगी एक सेन्विच को बनाओ आप इसको खोलो इसके किया है सेन्विच डालो दालके इसको टोस्टर में डाल दो ता कि बेक हो जाए अच्छ जाए तो बेशिकली यह दो मिली हैं इनको यहां पर साइड में रख देते हैं यह बहुत है और अपने टोस्टर को ओपन रहते हैं और यह हमारा टोस्ट पर आ गया वाव देख सकते हो आप लोग देखने में कितना अच्छा सुन्दर है काफी अच्छा है ना और काफी लाइट वेट भी यह विकुल हलका है ज्यादा वेट भी नहीं इसमें इसकी वायर है और यह हमारा फिलिप्स का टोस्टर है देख सकते हो आप लोग और यह इसके यहाँ पर कुछ कंट्रोल दिये हुए है कि आपको दिखाू मैं यहाँ पर नम्मर लिखे हुए 1-8 कि कि आपको कितना बेक करना है अपना बेड ज्यादा बेक करना या कम करना है वह यहाँ पर एक छोटा था इस्टोप बटन भी दिया हुए एस्टोप करने के लिए और यह है बेड को आप डाउन करने के लिए जब बेग करना हो जब नीचे कर दो और जब बेग हो चुका हो जब अप अपर आ जाता है और यहां पर साइड में एक और कंट्रोल दिया हुए जो कि काफी अच्छा कंट्रोल है है इसका मैं यूज बताता हूँ आपको जैसे हम कई वार पेटी गजया ले आते हैं समोस यूरा थंडे हो जाते हैं घर पे लाते लाते तो वो गर्म करने हो तो इसको आप ऐसे उपर करो इसके उपर रख दो और वो गर्म हो जाएंगे तो ये इस चीज के काम आता है, काफी अच्छा यूज है ये भी, कि आप साथ की साथ बैट तो बेक करी सकते हो, और साथ में आप किसी भी चीज को गरम भी कर सकते हो, चीक है, तो ये था, इसका फंक्शन और दूसरे साइट से देख लेते हैं, और ये इसकी यहां पर प्रे कोई भी ये नीचे, कोई भी अगर आप इसमें बैट वागया डालते हो, जो वेस्ट वागया जो नीचे रह जाता है, वो आप ऐसे ट्रे निकालके क्लीन कर सकते हो, तो काफी इजी तू यूज है ये, और इसको फिर ऐसे फिट कर दो, और काफी लाइट वेट है ये फिलि और इसको आप बेक कर लिजिए, और सेंविच बेक होने के बाद आप इसको इसली निकाल सकते हो, ठीक है, तो ये इस यूज के काम आते है, तो ये टू इन वन इसलिए है, क्योंकि ये सेंविच भी बेक कर सकता है, और साची साथ बैट भी बेक कर सकता है, तो इसलिए ये ह है फिलिप्स का टू इन वन टोस्टर ठीक है तो और तो इसमें क्या है और तो यह सामने कुछ ग्रिल है यह देख सकते हो आप लो काफी नीट एंड क्लीन है वो काफी सुन्दर है नीचे से भी दिखा दे सकता हूँ आपको नीचे ज्यादा कुछ है नीजाली लगाई हुई है तो बेसिकली यह है हमाया फिलिप्स का टोस्टर जो कि टू इन वन प्रोडेक्ट है और इसके साथ आपको दो ग्रिल मिलती है इसको हम इसी में डाल देते हैं यह देखी है दो ग्रिल लें ताकि आप एक साथ दो सेंविचे बेक कर सकें और ब्रेड भी बेक कर सकें इसलिए इसको टू इन वन टोस्टर कहते हैं और यह सिर्फ फिलिप्स का ही आता है टू इन वन और किसी कंपनी में नहीं आता टू इन 9.95 बट हम इसको हमने इसको एमजोन से मंगवाया जो कि हमें 2100 रुपेगा पड़ा है और काफी अच्छा प्रोड़क्ट है देख सकते हो आप लोग कितनी अच्छी फिनीसिंग आरे इसकी कितनी अच्छी क्वैलिटी है तो काफी अच्छा प्रोड़क्ट है तो मैं तो यही वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो हमाई चैनल को लाइक करें सेयर करें और सब्सक्राइब करें थेंक्यो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई प्रोड़क्ट के साथ ओके बाई करें तो